जापान में करोड़ों घर ऐसे हैं जिनकी वैल्यू ज़ीरो हो गई है। यहाँ तक कि लोग फ्री में रहने को तैयार नहीं है और यह सब हो रहा है जापान के दो कानूनों के कारण। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान ने तेज़ी से तरक्की किया और लोगों को शहरों की तरफ़ आकर्षित करना चाहा। इसके लिए सरकार ने एक कानून बनाया कि जो भी व्यक्ति शहरी क्षेत्रों में नया मकान लेगा, उससे टैक्स और घर के सामान में छूट दी जाएगी, जिससे जापान के ज़्यादातर लोग शहरों में आकर बसने लगे और गाँव में बने हुए मकान खाली छोड़ दिए। दूसरी तरफ़ सरकार ने सोचा कि जनसंख्या कंट्रोल कर लिया जाए तो लोगों को ज़्यादा सुविधाएँ मिलेंगी। सरकार ने एक योजना चलाई, लोगों ने योजनाओं का लाभ लेने के लिए बच्चे पैदा करना बंद कर दिया। आबादी घटती गई और मकानों की ज़रूरत भी कम हो गई। जापान के एक पुराने कानून के अनुसार खाली प्लॉट पर टैक्स लगाया जाता है, लेकिन अगर आप मकान बना लेते हैं तो टैक्स में छूट मिल जाती है। इसके कारण ग्रामीण क्षेत्रों में बने हुए मकानों को लोगों ने वैसा का वैसा छोड़ दिया। गाँव में रहने वाले वृद्ध लोगों की मृत्यु जब हो जाती है तो उनका मकान खाली रह जाता है, क्योंकि उनकी संतानें अब शहरों में आकर बस गई। यही कारण है कि जापान के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रॉपर्टी की कीमत अब ज़ीरो हो गई है।